विश्वविख्यात पंडित श्री राम शर्मा जी आचार्य, जिनका जीवन स्वयं में मानव के लिए शिक्षा ग्रंथ था, उनके द्वारा लिखित पुस्तकों की पाठ की श्रृंखला में प्रस्तुत है उनकी प्रख्यात पुस्तक वेशभूषा शालीन ही रखिए की ऑडियो रिकॉर्डिंग। प्रभावशाली व्यक्तित्व यों बनता है। एक उच्च शिक्षा प्राप्त व्यक्ति जिस काम में सफल नहीं होता, उसमें दूसरा साधारण सी शिक्षा पाकर भी अपना अधिकार कायम कर लेता है। इंटरव्यू होता है, जिसमें कई बार देखा जाता है कि एमए पास ले लिए जाते हैं। कई पंडित विद्वान दुनिया के एक कोने में पड़े पड़े अपने भाग्य को कोसा करते हैं, किंतु सामान्य ज्ञान रखने वाले लोग दुनिया के रंगमंच पर उतरते हैं, अपना प्रभाव और महत्ता कायम करते हैं। बाह्य साधन सुविधा संपन्न कई व्यक्ति समाज के एक कोने में स्थान पाते हैं, जबकि दूसरे अभावग्रस्त बाह्य साधन सुविधाओं से रहित व्यक्ति समाज में अपना आकर्षण और महत्व पैदा करते हैं, आगे बढ़कर समाज का नेतृत्व करते हैं। बहुत से लोग इस तरह के विरोधाभास को पक्षपात, भेदभाव, अंधानुकरण आदि का कारण बताते हुए दूसरों को दोष देकर ही संतुष्ट हो लेते हैं। हालांकि कुछ अंशों में ये विषमताएं भी समाज में फैली हुई हैं, जिनके कारण उक्त मनुष्य का अपना अविकसित संकीर्ण व्यक्तित्व ही होता है। महात्मा सुकरात के पास एक व्यक्ति तत्व ज्ञान की शिक्षा प्राप्त करने के लिए आया, किंतु मिलते ही उन्होंने उस व्यक्ति को ठीक से बाल काढ़ने, कपड़े पहनने, उन्हें साफ रखने, शरीर को स्वस्थ बनाने का उपदेश दिया। वह हक्का बक्का रह गया और तत्व ज्ञान न देकर छोटी छोटी बातें बताने की शिकायत की। इस पर महात्मा सुकरात ने बताया, स्वस्थ, सबल, व्यवस्थित जीवन ही आध्यात्मिक साधना की प्राथमिक आवश्यकता है। इसके अभाव में कोई भी तत्व ज्ञान आध्यात्मिक अनुभूति का अधिकारी नहीं है। जीवन में सामान्य बातों से लेकर साधारण सफलताओं के लिए व्यक्तित्व का ठोस, सबल और सर्वांगपूर्ण विकसित होना आवश्यक है। इसके बिना सफलता की आशा करना दुराशा मात्र ही है। स्वास्थ्य, शिक्षा, रहन-सहन, बोलचाल, काम करने का तरीका आदि विभिन्न बातें व्यक्तित्व के अंग हैं। इन सभी का व्यवस्थित, स्वस्थ, सुंदर, सुरुचिपूर्ण होना सबल एवं प्रभावशाली व्यक्तित्व का आधार है।
किसी भी पदार्थ के स्वस्थ, सुंदर, व्यवस्थित, निर्मल आचरण की ओर आकर्षित होना मानव स्वभाव की साधारण वृत्ति है। स्वास्थ्य, कपड़े, रहन-सहन के तरीके, बोलचाल, भाव-भंगिमा आदि व्यक्तित्व के बाह्य प्रतिबिंब हैं, जिनसे दूसरे लोग प्रभावित, प्रेरित होते हैं। जिनके बाल अस्त-व्यस्त बिखरे हुए हों, वस्त्र गंदे और बेतरतीब हों, जिनके पास जाने से ही बदबू आती हो, इस तरह के लोगों का प्रथम प्रभाव ही बुरा पड़ेगा और समाज में लोग उनसे दूर हटने का प्रयत्न करेंगे। फिर ऐसे व्यक्ति कोई बड़ी सफलता मिलने की आशा कैसे रख सकते हैं? संयमित और मर्यादित जीवन बिताकर सुंदर स्वास्थ्य पाया जा सकता है। सुंदर स्वास्थ्य प्रकृति का महत्वपूर्ण उपहार है, जो प्रत्येक प्राणी को मिलता है। अपने दुष्कृत्यों, अमर्यादित, अनियमित जीवन, अप्राकृतिक रहन-सहन के कारण ही स्वास्थ्य खराब होता है। शरीर और वस्त्रों को साफ रखना भी कोई कठिन बात नहीं। केवल आलस्य के कारण ही मनुष्य तरह-तरह की बहानेबाजी लगाकर इनसे बचना चाहते हैं। कई लोग कहते हैं, क्या किया जाए, पैसों के अभाव में उनके लिए साफ सुथरे रहना, स्वस्थ बनना संभव नहीं। किंतु यह अपनी कमी को छिपाने का प्रयत्न दूहरी भूल है। कोई भी व्यक्ति इतना गरीब नहीं होता जो कपड़े तो पहने, किंतु इन्हें साफ रखने को साबुन तक के पैसे खर्च न कर सके। उल्टे साफ न करने से कपड़े मैल और पसीने में लगकर अधिक फटते हैं, जिससे साबुन आदि के खर्चे से अधिक हानि हो जाती है। जो खा सकता है वह स्वस्थ भी रह सकता है। जो कपड़े पहन सकता है वह उन्हें स्वच्छ भी रख सकता है। अपने बढ़े नाखून काट सकता है, आँखों में जमी हुई कीचड़ को धो सकता है। किंतु मनुष्य लापरवाही और आलस्यवश अपने स्वास्थ्य और सफाई का उत्तरदायित्व पूरा नहीं करता, जिससे उसके व्यक्तित्व का बाह्य ढांचा भी भद्दा, फूहड़ मालूम पड़ने लगता है और देखने वालों पर विपरीत प्रभाव डालता है। फिर नौकरी न मिले, इंटरव्यू में असफल होना पड़े, दर दर धक्के खाने पड़े, तो उसमें आश्चर्य और दुख की क्या बात है।
इतना ही नहीं, अस्वस्थता, गंदगी, अव्यवस्था से तो मनुष्य को आंतरिक प्रफुल्लता, संतोष, शांति, उत्साह, स्फूर्ति आदि भी नहीं मिलते। इस संबंध में एक बात और भी महत्व की है। व्यक्तित्व को सुगढ़, स्वस्थ बनाने के लिए स्वास्थ्य, सफाई, स्वच्छता, व्यवस्था की तो आवश्यकता है ही, किंतु इसका उद्देश्य स्वास्थ्य संचय करने का अथवा बनाव, श्रृंगार, फैशन, तड़क भड़क को ही महत्व देने के लिए नहीं होना चाहिए। इससे यही बातें व्यक्तित्व के लिए हानिप्रद और विरोधी बन जाती हैं। अधिक टीम टाम बनाना, चटक मटक से रहने की आदत, गंभीरता, स्वाधीनता, संजीदगी का नहीं वरन छछोरेपन और बचकानी वृत्ति का परिचय देती है। कई लोग प्रथम भेंट में ही लोगों पर ऐसा प्रभाव डालते हैं कि वे सहज ही उनसे आकर्षित और प्रभावित हो जाते हैं। ऐसे लोगों में एक तरह का जादू होता है। उनके चेहरे की आकर्षक मुद्रा, मुस्कुराहट, नेत्रों में आशा भरी चमक गजब की होती है। ऐसे व्यक्ति जहां होते हैं वहां अपने अनुकूल वातावरण बना लेते हैं, उपयुक्त स्थान प्राप्त कर लेते हैं। इसका कारण होता है मनुष्य का आत्मविश्वास, दृढ़ इच्छा शक्ति, चेहरे से निकलता हुआ जीवंत कार्य क्षमता का प्रकाश। ये ही तत्व दूसरों पर मनुष्य की अदम्य शक्ति की छाप डाल देते हैं और जादू की तरह प्रभावित करते हैं। जीवन में सादगी की आवश्यकता और उपयोगिता। यह निश्चित है कि हमारा जीवन जितना बनावटी होगा, हमारी आवश्यकताएं जितनी बढ़ी हुई होंगी, उतना ही हमें अपनी शक्तियों को उनकी प्राप्ति के लिए किए जाने वाले प्रयत्न में लगाना होगा, जैसा कि आजकल हो रहा है। प्रतिमाह सौ रुपए से हजार रुपए पाने वाले व्यक्ति तक जीवन में अभाव ही महसूस करते हैं, उनका निर्वाह नहीं होता और जनसाधारण का जीवन इसकी पूर्ति के लिए भाग दौड़ में ही लगा रहता है। नीति अनीति से जैसे भी बने मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए जुटा रहता है। जीवन के किसी उत्कृष्ट पहलू, आदर्श दृष्टिकोण, महान लक्ष्य पर सोचने विचारने का उसे समय ही नहीं मिलता।
अधिकांश मनुष्य गरीब से अमीर तक सभी अपनी आवश्यकता की पूर्ति के गोरख धंधे में ही लगे रहते हैं। इधर आमदनी बढ़ती है तो उधर आवश्यकताएँ सुरसा की तरह मुँह फाड़कर खड़ी हो जाती हैं। और यह भी निश्चित है कि हमारी दिन रात बढ़ने वाली आवश्यकताओं का कभी भी अंत नहीं हो सकता। इन पर नियंत्रण प्राप्त करने का एक ही आधार है और वह है सादगी के आधार पर अपनी आवश्यकताओं का निर्धारण करना। वस्त्रों की आवश्यकता इसलिए होती है कि हम अपने शरीर को ढक सकें, सर्दी गर्मी से शरीर का बचाव कर सकें और यह साधारण मूल्य के कपड़े से संभव है। गांधी जी तो खादी की एक धोती और चद्दर में ही काम चला लेते थे। संत महात्मा एवं महापुरुषों का काम थोड़े से कपड़ों से ही चल जाता है। फिर क्या आवश्यकता पड़ जाती है कि हम लोग बड़ा महँगा कीमती कपड़ा खरीदें और उसे नई तर्जों एवं डिजाइनों में बनवाएँ। हम पेट भरने के लिए खाते, अपने स्वाद के लिए मिठाइयाँ, पकवान, चाट पकौड़ी न जाने क्या क्या उड़ाते हैं और अपनी कमाई का पैसा गंवाते हैं। साथ ही इसके कारण बीमारियों के शिकार होकर डॉक्टर, वैद्य, हकीमों के पास जाते हैं, फिर दवाओं के नाम पर खर्च करते हैं। यदि आदमी पेट भरने की दृष्टि से ही खाए तो बहुत कम खर्च में काम चल सकता है। इसी तरह हम रहन सहन, रीति रिवाज, त्योहार वार, विवाह शादी आदि के नाम पर दिखावे के लिए अपने नाम या बड़प्पन के लिए किस तरह इन्हीं में अनाप शनाप खर्च करते हैं। भारतीय नागरिक की कमाई का बहुत बड़ा अंश इन्हीं में खर्च हो जाता है। हालाँकि इसके लिए हमारी प्राचीन परंपराएँ, रूढ़ियाँ आदि कम उत्तरदायी नहीं हैं, फिर भी विचारशील व्यक्ति प्रयत्न पूर्वक इस तरह के फालतू खर्चे को रोक सकते हैं। तथाकथित जीवन स्तर, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग की प्रचलित व्याख्या ही ये हो गई है कि मनुष्य कितना कीमती वस्त्र पहनता है, खाने पीने, मौज करने में कितना अधिक खर्च करता है। समाज में ब्याह शादी, दावत भोज आदि के नाम पर कौन कितना धन फूंकता है, इसके आधार पर ही उसका बड़प्पन आंका जाता है। और इस सब के कारण मनुष्य दिन रात कमाने की फिक्र में लगा रहता है।
यदि लोगों के जीवन उद्देश्य के बारे में अन्वेषण किया जाए तो निन्यानवे प्रतिशत कमाना और खा पीकर जीवन बिता देना ही निकलेगा। और खाना पीना, पहनना, मौज मजे करना भी ऐसा जिससे अंत में मनुष्य को कोई लाभ नहीं मिलता, उसे पश्चाताप ही हाथ लगता है। संपूर्ण जीवन इसी गोरख धंधे में लगा देना और फिर उसका नतीजा शून्य। कैसी विडंबना है, कैसी मरीचिका है। सादगी भारतीय जीवन पद्धति का एक महत्वपूर्ण नियम रहा है और शायद सादा जीवन बिताकर ही हमारे पूर्वजों ने ज्ञान की महान साधना की होगी। उस ज्ञान की जिसके कारण समस्त संसार भारत को सभ्यता का सूर्य, ज्ञान विज्ञान का देश मानता रहा, जिसके बल पर भारत जगत गुरु कहलाया। सादगी एक ऐसा नियम है जिसके सहारे हम अपने वैयक्तिक तथा सामाजिक जीवन की बहुत सी समस्याओं को हल कर सकते हैं। सादगी के द्वारा अपना बहुत सा समय, धन खर्च होने वाली शक्तियां बचा सकते हैं और उनका अपने उत्कर्ष के लिए सदुपयोग कर सकते हैं। इसलिए हमारे पूर्वजों ने जीवन के बाह्य विभाग को कम महत्व दिया है, सादगी से जीवन बिताने के लिए कहा है, ताकि हम अपनी शक्ति व्यर्थ नष्ट न कर उसका सदुपयोग अच्छे कार्यों में कर सकें। ऋषियों का जीवन इसी सत्य का प्रतीक था और किसी भी महान पथ का साधन करने वाले महापुरुष को सादगी का मार्ग ही अपनाना पड़ता है। अपनी आवश्यकताएं बहुत कम सामान्य रखनी पड़ती है, जिनसे जीवन का निर्वाह सहज रूप में होता रहे। सादगी जहां व्यक्तिगत जीवन में लाभकारी होती है, वहां सामाजिक जीवन में भी संघर्ष, रहन-सहन की असमानता, कृत्रिम अभाव, महंगाई आदि को दूर करके वास्तविक समाजवाद की रचना करती है। सादगी समाजवाद का व्यावहारिक नियम कर दिया जाए तो कोई अत्युक्ति न होगी। समाज में जीवन संघर्ष इसलिए बढ़ गया है कि प्रत्येक अपने लिए अधिक से अधिक मांग करता है, अपनी शक्ति के अनुसार साधन सामग्री जुटा लेता है। इससे दूसरों का हक भी छिनता है और समाज में अभाव से महंगाई बढ़ती है। सादगी सिखाती है कि जितनी आवश्यकता हो, जितने से जीवन सरलता से चल जाता हो, उतना ही काफी है। फिर छीना झपटी क्यों करेगा?
न किसी का हक छिनेगा, न महंगाई बढ़ेगी। यदि संसार के सभी लोग सादा जीवन बिताने लगें तो इसमें कोई संदेह नहीं कि मानव जाति की अनेकों आर्थिक और सामाजिक समस्याएं सुलझ जाएं, जीवन सरल हो जाए। इसलिए जीवन को सादा बनाइए, इससे आपका और समाज का बहुत बड़ा हित साधन होगा। अंदर और बाहर की पवित्रता। पवित्रता, शुद्धता, स्वच्छता मानव जीवन को ऊंचा उठाने के लिए एक महत्वपूर्ण सद्गुण है। अनेक लोग स्वच्छता अथवा सफाई का अर्थ केवल ऊपर की टीम टाम, आकर्षक श्रृंगार या बढ़िया फैशन बना लेना ही समझते हैं। कुछ लोगों की दृष्टि में बढ़िया वस्त्र, आभूषण, प्रसाधन सामग्री का उपयोग करना सफाई और सौंदर्य का प्रमाण माना जाता है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जो शरीर और वस्तुओं की अधिक सफाई, सौंदर्य की वृद्धि आदि बातों को सांसारिक प्रपंच मानकर इनकी उपेक्षा करने में ही महानता अनुभव करते हैं। पर ये सभी दृष्टिकोण एकांगी हैं। ये हो सकता है कि कुछ लोग विलास प्रियता अथवा श्रृंगार के भाव से ही स्वच्छता और सफाई करते हों। ये भी हो सकता है कि अन्य लोग अपना वैभव, बड़प्पन प्रकट करने के दृष्टिकोण से सफाई पर ध्यान देते हों, पर इससे स्वच्छता की प्रवृत्ति को अनावश्यक या उपेक्षणीय नहीं माना जा सकता। वास्तव में स्वच्छता, सफाई, पवित्रता एक ही उच्च मनोवृत्ति के रूप हैं और शरीर को स्वस्थ, मन को प्रसन्न तथा आत्मा को शांत रखने में इनका बड़ा योग रहता है। बाह्य स्वच्छता और पवित्रता से अंतःकरण की पवित्रता की भी वृद्धि होती है और मन में अशुद्ध भावों का उदय होना स्वयमेव कम पड़ जाता है। यदि केवल बाहरी सुंदरता और रंग रूप को ही महत्वपूर्ण समझा जाए तो वह वेश्याओं में भी देखने में आता है, पर उनके जीवन को कौन प्रशंसनीय कह सकता है। इसी प्रकार स्वास्थ्य की निगाह से खूब मजबूत तगड़े पहलवान जिनका चरित्र आदि उत्तम नहीं होता और बोलचाल में भी अक्खड़पन प्रकट होता है, वे कहाँ लोकप्रिय या सम्माननीय समझे जाते हैं।
इसी प्रकार जो लोग पूजा पाठ में विशेष लगे रहते हैं और धार्मिक क्रियाकांड का पालन करते हैं, पर जिसमें परोपकार, विनय, सज्जनता आदि का अभाव होता है, वे कैसे जीवन में सफलता प्राप्त कर सकते हैं? इसलिए हमको ये भली प्रकार समझ लेना चाहिए कि मानव जीवन के अनेक पहलू हैं। उन सभी की उन्नति करने से उनको शुद्ध तथा पवित्र बनाकर ही हम अपने जीवन को वास्तव में सुंदर संसार के लिए उपयोगी, महत्वपूर्ण बना सकते हैं। जिस मनुष्य ने अपना जीवन आलस्य, अकर्मण्यता में व्यतीत किया है, जिसे उद्योग, परिश्रम, अध्यवसाय की रुचि नहीं है, जिसमें हरामखोरी, पराश्रित रहने की प्रवृत्ति ने जड़ जमा रखी है, वह कभी श्रेष्ठ और सुंदर जीवन प्राप्त करने की आशा नहीं रख सकता। चाहे भगवान ने जन्म से उसे सुंदर शरीर दिया हो तो भी अपने आचरणों और गंदे मनोविकारों के द्वारा यह उसे विभत्स बना लेगा। ऐसे लोग सब जगह प्रायः तिरस्कार, लांछना और अपमान ही पाते हैं और इसीलिए उनकी दृष्टि में तमाम दुनिया ही दुखपूर्ण, कुरूप, घृणा करने योग्य जान पड़ती है। फलतः वे स्वयं भी वैसे ही बनते चले जाते हैं। अंतः और बाह्य मलिनता ऐसे लोगों में प्रत्यक्ष दिखलाई देती है और उसके कारण वे सर्वत्र उपेक्षणीय और निकृष्ट ही सिद्ध होते हैं। ये मनुष्य तामसिक श्रेणी के होते हैं।